जय श्री राम भक्तों, जय श्री बालाजी महाराज, जय माता की। कैसे हो आप सब? आशा करते हैं कि सभी जो हैं सुरक्षित ही होंगे और बालाजी महाराज माम्बी की कृपा भी बनी हुई है और यही हमेशा आप सभी के लिए दिल से कामना करते हैं। तो आज जो है एक और नई वीडियो के साथ आप सबके सामने हाजिर हैं और आज की जो हमारी वीडियो होने वाली है वो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाली है। अगर आप लोग भी चाहते हैं कि हम पर भी बालाजी महाराज की कृपा हो या बालाजी महाराज हाँ किन लोगों के ऊपर कृपा करते हैं, किन लोगों को दिखते हैं, मिलते हैं, बहुत सारे लोगों को <laughs> मिले भी होंगे, तो अंत तक बने रहिए, तभी आपको पता चलेगा कि कैसे हनुमान जी की कृपा होती है। और जो है वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार ही देख रहे हैं तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन है उसको प्रेस करें ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले ही आपके फ़ोन में पहुंच जाए। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। जय श्री राम जी।
जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज। मेहंदीपुर की पवित्र कृपा आपके परिवार पर निरंतर बरसती रहे। मैं तो कह रहा हूँ कि बरसे, मैं तो कह रहा हूँ कि बाबा के दर्शन आपको हो और जगत जननी माँ भवानी अम्ब के कृपा अन्नपूर्णा रूप में वास करे।
बालाजी महाराज
क्या होता है कि हर किसी व्यक्ति की यही मनोकामना है कि बाबा के अद्भुत दर्शन उन्हें प्राप्त हो। जैसा कि आपको पता है कि कलयुग के जागृत देवता हैं, प्रधान रूप में विराजमान है और आज भी माना जाता है कि हनुमान जी आज भी धरती पर विचरते हैं, आज भी लोगों के मनोकामना को पूर्ण करते हैं और उन जो भक्त है जिसकी आस्था उनसे जुड़ी हुई है उन्हें दर्शन भी देते हैं। बहुत ही शीघ्र और बहुत ही जल्दी प्रसन्न होने वाले देवता हैं, लेकिन उन्हें प्रसन्न होने के लिए चाहती दुनिया सारी है। ये नहीं है कि कोई नहीं चाहता कि हनुमान जी मुझे दर्शन ना दें, लेकिन किस रूप में वो उन्हें दर्शन दे जाएं ये उन्हें नहीं पता होता। हनुमान जी को कैसे व्यक्ति प्रसन्न होते हैं, मान लो कैसे व्यक्ति उन्हें पसंद होते हैं और उन्हें खुश कर सकते हैं और, और उन्हें आने पर मजबूर भी कर सकते हैं।
पसंद है
हनुमान जी, जैसा कि आपको पता है कि मर्यादा पुरुषोत्तम प्रभु श्री राम जिनके इष्ट देव हैं और हर कार्य को हनुमान जी ने मर्यादित होकर किया है। जैसा आपने देखा कि अगर वो चाहते तो लंका समेत उठाकर माता सीता को ले आते, अगर वो चाहते तो आपको पता है जैसा कि दो मिनट लगाते तो माता सीता को कैसे ना कैसे रूप में भी वो ले आ सकते थे। तो उन्होंने उतना ही काम किया जितना प्रभु श्री राम ने उन्हें आदेश दिया।
दिया
और जब भगवान श्री राम अपनी देह का त्याग कर रहे थे तब हनुमान जी जब उनके साथ जाने को कहे तो हनुमान जी को तत्काल रोक दिया गया कि आपका तो कलयुग में कार्य है। तो हनुमान जी महाराज को क्या कहा प्रभु श्री राम ने, है क्या कहा? कलयुग तेरे नाम है, कलयुग तेरे नाम है, ये मेरा वरदान है।
कि हे हनुमान जी महाराज, तुम कहां जा रहे हो? कलयुग में तुम्हारी ही प्रधान रूप में पूजा होगी और ये मेरा वरदान है पुत्र। कलयुग में जो व्यक्ति सच्चे मन से तुम्हारी पूजा करेगा उसको मेरी कृपा भी मिलेगी और माता सीता और लक्ष्मण भैया की कृपा भी मिलेगी और 33 कोटि देवी देवताओं की कृपा भी मिलेगी। मात्र हनुमान जी की पूजा करने मात्र से आपको समस्त देवी देवताओं की कृपा प्राप्त होती है। और हनुमान जी के दर्शन मिल जाए तो आप सोचो कि आप जैसा सौभाग्यशाली कोई नहीं है। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि जैसा हमें पता ही नहीं, आपने कोई लॉटरी खरीदी और अचानक ही वो लॉटरी खुल गई। आपको ये तो नहीं पता था कि वो लॉटरी मेरे नाम भी आ सकती है। तो इसी प्रकार से जब आप शुरू से अपने माता-पिता के प्रति मर्यादित रहते हो, संस्कारित रहते हो और प्रभु राम की भक्ति की नित्य करते रहते हो और शून्य रहते हो, आपको इस प्रकार का लालच नहीं है कि हनुमान जी मुझे दर्शन दें। आपको इस प्रकार का लालच नहीं था कि जैसा कि आपको पता है कि हाँ भी हनुमान जी को देखने की मेरी इच्छा है, अब हनुमान जी को आपको देखने की इच्छा हो सकती है। जिस प्रकार से गोस्वामी तुलसीदास जी ने, आपको पता है कि ये 1600 ईस्वी की ही बात है, स्वयं हनुमान जी महाराज के दर्शन करे हैं। आपको पता है कि जब गोस्वामी तुलसीदास जी ने जब देखा कि हाँ भाई हनुमान जी के दर्शन, तो तुलसीदास जी के दर्शन करने के लिए भी स्वयं हनुमान जी आए हैं। जब तुलसी ने आदत ऐसी डाल दी कि प्रभु को रामायण सुनाने की, और जब रामायण सुनाने की आदत डाल दी तो प्रभु अपना आप में काबू नहीं रखते। जहां भगवत पाठ होता है, जहां पर राम जी के नाम का गुणगान होता है, वहां हनुमान जी तो स्वयं आ जाते हैं, स्वयं वहां पर आ, आकर उन्हें दर्शन प्राप्त करते हैं। तो एक आपको पता है कि तुलसीदास जी को जब दर्शन की प्राप्ति हुई हनुमान जी महाराज की, तो उसी समय हनुमान जी महाराज से विनय प्रार्थना करी कि मुझे आपके इष्ट के दर्शन करने। तो प्रभु ने कहा इतने सस्ते इष्ट के दर्शन नहीं हो सकते, उसके लिए तो आपको चलना पड़ेगा चित्रकूट घाट पे। तो आप सोच के देखो कि गोस्वामी तुलसीदास जी ने हनुमान जी के दर्शन किए थे, वो पल कितना सुनहरा होगा। जो अतुलित बल के धामम हेम शिलादयम ज्ञानी नाम ज्ञानम सकल गुण निदानम वानर नाम ऋषम रघुपति वक्तम वाजात्मामी। तो आप सोचो ऐसे देवता जिसके बल की कोई सीमा नहीं, किसी का बल होता है एक सूक्ष्म बल हो, लेकिन यहां तो बल की कोई सीमा ही नहीं है। कलयुग में ऐसा कोई है ही नहीं जो इनके बल का सामना कर सके।
ऐसे देवता के दर्शनों की अभिलाषा रहती है मन के अंदर, ऐसी उनकी कृपा की प्राप्ति भी रहती है, क्योंकि इस देवता की पूजा करने से आपको यह भी प्राप्त होता है कि आपके कुटुंब का कभी नाश नहीं होता। श्रेष्ठ लेवल के देवता है ये, इनकी भक्ति करने से आपको शक्ति भी प्राप्त होगी, कृपा भी प्राप्त होगी, अष्ट सिद्धियों का गुणगान भी आएगा। और दर्शन, और ये ऐसे सरल व्यक्ति को मिलते हैं जो कि शून्य रहता है, लालच, क्योंकि हनुमान जी को कोई धन नहीं खरीद सकता। आप सोचो कि हनुमान जी को धन देकर आप खरीद लो, हनुमान जी को सिर्फ भक्ति के रस से खरीदा जा सकता है। हनुमान जी का वीक जोन है राम नाम की भक्ति। ये वीक जोन नहीं है, ये है तो उनकी ताकत, लेकिन एक, एक, आप उनको बुला सकते हो कैचअप। मान लो जितना आपके अंदर राम नाम का गुणगान होगा, जितना राम नाम का गुणगान होगा, उतना हनुमान जी महाराज की दृष्टि आपके ऊपर पड़ने लग जाएगी, क्योंकि आप कोई धन से नहीं खरीद रहे हो। और जितना राम नाम का प्रचार होगा, माता सीता का राम नाम का आप गुणगान करते हो, नित्य करते हो, हनुमान जी महाराज को देखने पर आप मजबूर कर सकते हो। आप सोचो कि जब इस कलयुग के अंदर उनको क्या चाहिए, उनको एक समय का भोजन भी ना मिले तो राम नाम की भक्ति मिले, वो भी उन्हें प्रिय है। नित्य राम के नाम का गुणगान कर सकते हैं वो। कलयुग केवल नाम आधारा, सुमर सुमर नर उतरे पारा। मानो नाम की भक्ति से आप हनुमान जी की भक्ति भी प्राप्त कर सकते हो, सिर्फ राम नाम की भक्ति से। ऐसे व्यक्ति को जो शून्य है, जो किसी का बुरा नहीं चाहते, वो होकर भी किसी का नुकसान नहीं करना चाहते, और हनुमान जी के अंदर कभी अहंकार नहीं है। हनुमान जी को आप कभी आप सोचो कि कोई राक्षस भी एकदम क्रोध नहीं में आते, वो कभी भी अब उनके अंदर कभी क्रोध उत्पन्न ही नहीं होता। हाँ, उन्हें राम नाम की भक्ति से उठा सकते हो आप, उनकी राम नाम की भक्ति से जगा सकते हो आप। क्योंकि आप देखो बजरंग बाण में भी स्पष्ट क्या है, इन्हें मारू तो शपथ राम की, राखू नाथ मर्यादा नाम की। शाबर मंत्रों में क्या होता है, दुहाई होती है, राम जी की दुहाई, माता जानकी की दुहाई, माता अंजना की दुहाई। तो ऐसे वो, लेकिन वो दुहाई देने से क्यों हम उठाएं, लेकिन अगर हम कंटिन्यू एक प्रयास करने लगे, ऐसा कोई काम ही नहीं है, बूंद बूंद से सागर भरता है। आपकी बूंद बूंद की भक्ति से आपका भंडार भर जाएगा।
हनुमान जी को आना ही पड़ेगा। आपने अगर किसी को भी मान लो डेली की आदत डाल दी, अगर मान लो आपके घर के बाहर ही, अगर आपके घर के बाहर कोई बिजार आता है, अगर आप उसको डेली गुड़ खिला रहे हो, अगले दिन वो आपके घर के दरवाजे को ही धक्का मारने लग जाएगा।
कुत्ते को भी आदत
वो किसी को नुकसान नहीं करेगा, लेकिन वो वो चीज जो जिसको आपने आदत डाल दी, अब डेली अगर राम नाम की भक्ति की आदत डाल दी आपने अपने घर के अंदर ढाई घंटे, तीन घंटे, चार घंटे, पांच घंटे, तो राम नाम की कृपा कहाँ, हनुमान जी स्वयं कहेंगे कहाँ, अरे भैया कलयुग में, कलयुग में कौन राम की भक्ति कर रहा है? अच्छा, ओहो, तो आप हनुमान जी का सिंहासन हिलाने के लिए आप सोचो जिनके पास अतुलित बल है, तो अतुलित ही भक्ति जगानी पड़ेगी। जितनी राम नाम की भक्ति चलेगी उतनी ही कृपा प्राप्त होगी। ये कोई एक आदमी पे नहीं लिखा गया उसी आदमी को दर्शन मिलेंगे, नहीं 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 नहीं, मैंने कोई ये बात नहीं कही। अभी कोई व्यक्ति सोचता है कि हम हनुमान जी की सिद्धि कर लें, हनुमान जी के मंत्र से ताकत प्राप्त कर लें। अरे हनुमान जी की ताकत तो स्वयं राम जी है। जितनी राम नाम की भक्ति उत्पन्न होगी उतनी हनुमान जी की कृपा आपके घर में वास करने लग जाएगी। हनुमान जी को आपको दर्शन देने के लिए आना ही पड़ेगा, और वो आएंगे, वो आएंगे। ये किसी ना किसी अनगिनत रूपों में भी आते हैं वो। हम कभी बताएंगे आपको कि आप एक वीडियो जरूर बनाएंगे कि हनुमान जी किस रूप में भी आपको दर्शन देने के लिए आ सकते हैं। तो वो जब आएंगे तो आपके पास वो शक्ति चाहिए, और वो शक्ति आपको राम नाम ही देगा हनुमान जी को पहचानने की, जैसे गोस्वामी तुलसीदास जी को दी। तो शून्य व्यक्ति जो होता है, शून्य, मान लो जिस, जिस अपने आप को जीरो बनाकर चला, जीरो ये नहीं भक्ति के प्रति, कामना के प्रति नहीं। अब कैसे ने क्या करा, सौ hanuman chalisa पढ़ ली टारगेट में, वो तो जब ही कहेगा आज ही आओ हनुमान जी, आज ही आओ, जैसे तेरे गोद खिलाए हो। ऐसे हनुमान जी नहीं आएंगे। हनुमान जी की, हनुमान जी ने स्वयं बोला है मेरी ताकत मेरी नहीं है, प्रभु श्री राम की है। राम नाम की ता, ताकत से ही सब कार्य करते हैं। आप देखो विकराल रूप लेते हैं जब श्री राम, सूक्ष्म रूप लेते हैं जब श्री राम, तो वो राम नाम से ही ताकत प्राप्त करते हैं। और जहां राम नाम का गुणगान चलने लग जाए वहां प्रभु का काम तो अपने आप ही होने लग जाएगा, वहां तो प्रभु अपने आप ही आने लग जाएंगे, उनकी परीक्षा लेने भी आएंगे।
उस भगत की अपने आप ही रक्षा करेंगे।
मेरे प्रभु का नाम ले रहे, मेरे इष्ट देव का नाम ले रहे, मैं देखता हूं कितना समर्थ है इसके अंदर, मैं देखता हूं कितनी ताकत है इसके अंदर, स्वयं आकर परीक्षा लेंगे। तो वो तुरंत ही आपकी परीक्षा, आप ये सोचो उठो कि आपने ये कामना के लिए दोनों आप राम नाम ले रहे हो कि मुझे प्रभु के दर्शन चाहिए, आप तो भक्ति कर रहे हो शून्य की, तो ऐसी की तो परीक्षा लेने हनुमान जी स्वयं आते हैं और स्वयं दर्शन भी उनको देते हैं। जो आदमी भोला है, चालाक व्यक्ति, उनको पसंद नहीं है।
क्योंकि वो स्वयं चलाक नहीं है। वो स्वयं हनुमान जी प्रभु श्री राम की जब भरी सभा में, जब आपको पता है कि भरी सभा में भविष्य ने ताना मारा था, तो हनुमान जी का वहां पर यह क्रोध वाला जवाब नहीं था कि ले देख, पहले उन्होंने सब सहन किया, जब देख लिया कि अति हो गई, अब अब वो चीज दिखानी ही पड़ेगी जिसका काम है, तो वो चीज तब दिखाते हैं। तुरंत कोई छोटे मोटे बच्चे ने पत्थर मार दिया, ये नहीं कि हनुमान जी तुरंत वो छोटे मोटे राक्षसों को कहेंगे हट, उनको क्रोध ऐसे आता ही नहीं। वो तो प्रभु श्री राम की भक्ति में लगे रहते हैं नित्य, उन्हें यही चाहिए बस, जहां राम जी का नाम चलेगा और जो भक्त सच्चे मन से कलयुग में राम नाम लेता रहेगा, निस्वार्थ भाव से अधिक से अधिक लोगों को राम नाम से जोड़ता रहेगा, राम नाम के हवन करता रहेगा, राम नाम के प्रचार करता रहेगा, उसे हंड्रेड वन परसेंट हनुमान जी महाराज स्वयं उसके आके परीक्षा लेंगे और स्वयं उसको दर्शन देंगे। और आप सोचो, जिस दिन उस भगत के ऊपर थोड़ी सी भी तनिक भी दिक्कत आ गई तो हनुमान जी स्वयं व्याकुल हो जाएंगे उस भगत के लिए भी, क्योंकि वो कंटी क्या कंटिन्यू दे क्या रहा था, राम नाम।
रक्षा भी करेंगे।
और हनुमान जी को चाहिए क्या, राम नाम। तो जो हनुमान जी को चाहिए वो ही तो वो व्यक्ति भी दे रहा था, लेकिन उसको ये आशा नहीं थी कि मुझे उनके दर्शनों की प्राप्ति चाहिए। मेरे प्रभु की भक्ति के लिए बोलने का तो बहुत मन करता है, लेकिन समय सीमा यूट्यूब की देखकर तो मैं स्टॉप भी लगाना पड़ता है। तो बोलिए जय सीताराम, जय श्री बालाजी महाराज। मेहंदीपुर की पवित्र कृपा आपके ऊपर पर निरंतर बरसती रहे और जगत जननी माँ भवानी अम्ब की कृपा आपके घर में अन्नपूर्णा रूप में वास करे।
वास करे, जय माता।
जय माता की।